हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम एचएस यानी कि हिमाचल एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का क्वेश्चन पेपर देखेंगे, जिसमें प्रीलिम्स में आपके जो साइंस के क्वेश्चंस आए थे उनके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। ये आपके किसी भी एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, बिकॉज देखिए जितने भी आपके स्टेट्स, अ, पीसीएस होते हैं या आपका यूपीएससी होता है, वहाँ पर होता है कि आपसे या तो एप्लीकेशन पार्ट पूछते हैं या फिर आपसे बेसिक कॉन्सेप्ट्स की आपको कितनी अंडरस्टैंडिंग है वो पूछा जाता है। अब अगर आप कोई भी यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहा है तो आपको भी पता है कि वहाँ पर आपका किसी भी कॉन्सेप्ट पीएचडी होना इंपॉर्टेंट नहीं है, बिकॉज सभी जानते हैं, एग्जामिनर भी जानता है कि सीखने की और जानने की कोई लिमिट नहीं है, बट कहाँ तक आपको सीखना है और जानना है ये आपको खुद पता होना चाहिए किसी भी एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। तो इनमें आप ये बात भी देखेंगे, जैसे इस एग्ज़ाम में मैंने भी नोटिस किया कि आपको लगा कि दोनों ऑप्शन सही है, बट आपको दोनों में से सिर्फ एक को चूज़ करना है जो आपका मोस्ट नियर होगा एंड मोस्ट सूटेबल होगा, आप इन क्वेश्चंस में देखेंगे। तो आइए देखते हैं। Fats are made from edible oils using, using the process of. खाद्य तेलों से वसा किस प्रक्रिया का उपयोग करके बनाए जाते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, saponification, esterification, catalytic hydrogenation and hydrogenation. तो इसका हम करेक्ट आंसर जो है वो है आपका कैटालिटिक हाइड्रोजिनेशन। तो इसमें क्या होता है कि जो आपकी, अ, वेजिटेबल ऑयल्स होते हैं वहाँ पर आपकी जो हाइड्रोजन गैस होती है वो आप उसमें यू नो वहाँ से उसे पास करते हैं, और जैसे आपकी कैटालिस्ट होते हैं जैसे निकल हो गया, उनकी हेल्प से आप फैट्स को प्रिपेयर या बनाते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें option C and D, catalytic hydrogenation and hydrogenation, तो बहुत ही दोनों यू नो सूटेबल आंसर है। बट यहाँ पर स्पेसिफिकली अगर हम देखें तो यहाँ पर जो कैटालिटिक, जो मोस्ट स्पेसिफिक उन्होंने बात कही है, क्योंकि कैटालिस्ट का यूज़ होता है, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा कैटालिटिक हाइड्रोजिनेशन। स्पॉनिफिकेशन क्या होता है? स्पॉनिफिकेशन देखिए, सोप आपको पता है, जिससे आप सोप बनाते हैं वही आपका स्पॉनिफिकेशन हो जाता है। तो इस तरीके से आप याद रखते हैं। ईस्ट्रिफिकेशन यानी कि ईस्ट को प्रिपेयर करने के लिए जो आप प्रोसेस यूज़ करते हैं उसे कहते हैं हम esterification. The main precursors of winter smog are, शीतकालीन धुंध के मुख्य अग्रदूत क्या हैं? स्मोग आप जानते ही हैं कि क्या होता है। uh, जब आपका, uh, कॉम्बिनेशन होता है ये आपका स्मोग और फॉग का, स्मोक और फॉग का जब आपका कॉम्बिनेशन होता है कहते हैं स्मोक। तो आपका पूछा गया जैसे आपके विंटर स्मोक जो मतलब आपकी जब आपका टेम्परेचर काफ़ी डाउन होता है, मतलब यानी कि सर्दियों का जो मौसम होता है, जो स्मोक फॉर्मेशन होती है, जो धुंध सी पड़ती है, वो किसके कारण मेनली होती है? तो इसका जो हमारा ऑप्शन है ऑप्शन बी इसका जो है वो, अ, राइट आंसर होगा। आपको पता है जो हमारे, अ, लाइट होती है जब वो आपके इन पर्टिकुलेट्स के साथ रिएक्शन करती है तो आपके पास स्मोक फॉर्मेशन होती है। आपको ये भी पूछा जा सकता है कि जैसे ही स्मोक से निपटने के लिए स्मोक टावर्स लगे थे वो कहाँ लगाए गए थे? वो न्यू दिल्ली में लगाए गए थे। तो इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता था। <coughs> नेक्स्ट है आपका most kidney stones are composed of. ये तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। जो हमारे गुर्दे की पथरी होती है वो किससे बनी होती है? तो आप सभी जानते हैं जो आपके कैल्शियम ऑक्सलेट होता है वो आपका किडनी स्टोन्स के लिए मुख्यतः कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं स्किप कर रहा हूँ बिकॉज ये आपका ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। <coughs> यहाँ पर आपके पास दो स्टेटमेंट्स हैं। Steam produces less severe burns than water at the same temperature, dry ice is colder than regular ice. तो आपके पास ऑप्शन है कि statement one and two are correct, statement one and statement two are incorrect. ठीक है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो आपका मेन पॉइंट है, steam produces less severe burns. तो आपको पता है जो आपकी स्टीम स्टीम होती है यानी कि भाप होती है, वहाँ से अगर हम उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में आते हैं तो हमें ज़्यादा बर्न्स होते हैं, ज़्यादा इंजरी बर्न्स हो सकते हैं। तो यहाँ पर लेस सीवियर बर्न्स है, गलत लिखा है इन्होंने कि आपको कम जो बर्न्स होंगे वो होंगे स्टीम से as compare to the water at the same temperature. तो आपकी स्टेटमेंट वन तो गलत हो गई। तो अगर हम यहाँ पर देखें कि स्टेटमेंट वन एंड टू करेक्ट, ये तो गलत हो जाएगा, स्टेटमेंट वो स्टेटमेंट है ऑप्शन ए एंड बी तो आपका गलत हो जाता है। स्टेटमेंट टू देखते हैं, dry ice is colder than regular ice. तो यहाँ पर अगर आप देखें जो हमारी ड्राई आइस होती है वो आपकी आ, वैसे भी जो आपकी रेगुलर आइस होती है वो किस टेम्परेचर पर आ, कि, कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर फ्रीज होती है या सॉलिड स्टेट में होती है, वो होती है आपकी ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड या उससे जो नीचे का टेम्परेचर होता है वहाँ पर आपकी जो है वो आइस आपकी सॉलिड स्टेट में होती है या ज़ीरो डिग्री पर आपकी आइस फॉर्मेशन होती है। बट ड्राई आइस क्या होती है? ड्राई आइस होती है आपकी जिसे कहते हैं हम सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो जो आपकी सॉलिड सी ओ टू होती है वो होती है आपकी ड्राई आइस। और आपको पता है जो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड है अगर आपको उसे फ्रीज करना है तो करीब करीब आपको माइनस वन एटी के आसपास, मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, याद नहीं आ रहा है, माइनस वन एटी के आसपास आपको टेम्परेचर चाहिए ताकि आप उसे you know dry ice में कन्वर्ट कर सके। तो ऑब्वियस है जब आपने इतना माइनस टेम्परेचर में जाके उसे फ्रीज़ किया तो ऑब्वियस है वो आपकी रेगुलर जो आइस है हमारी उससे ठंडी ही होगी। तो एक मतलब हम कॉमन सेंस का भी एक लगा सकते थे, अगर किसी को ये पता है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसे हम फ्रीज कितने टेम्परेचर पर करवा सकते हैं। तो यहाँ पर option D statement one is incorrect. जैसे हमने कहा कि स्टीम जो है वो मोर सीवियर बर्न्स प्रोड्यूस करती है as compare to the water, और स्टेटमेंट टू जो है आपकी वो करेक्ट है। तो इस तरीके से क्वेश्चन होना था। Arrange the following electromagnetic waves according to increasing frequency. आपको फ्रिक्वेंसी के हिसाब से ये बताना था कि इनमें से क्या इसका सही ऑर्डर होगा। सबसे पहले सबसे कम, फिर उसके बाद उसके ज़्यादा। तो देखिए हमें इस कॉन्सेप्ट को हम अगर हमने थोड़ी भी आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स पढ़ा है तो हम सभी जानते हैं कि जो हमारी गामा रेज होती हैं उनमें सबसे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर होती है और उसकी जो है वो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होती है। अगर हमें ये पता था तो ये क्वेश्चन हम इजीली कर सकते हैं, क्योंकि ये तो आपकी जो सबसे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर है और सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी थी तो ये लास्ट में आना था, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन <coughs> ए होगा। और एक ये भी होता है कि जो हमारा वी अगर हम मान लें एफ इंटू लैम्डा, लैम्डा क्या होता है आपका वेवलेंथ, एफ मैं मान रहा हूँ फ्रीक्वेंसी, तो यहाँ से या मैं अगर वी को कांस्टेंट मान लेता हूँ तो हमारे पास रिलेशन क्या होगा, C equal to F lambda. तो एफ यहाँ से क्या होगा, सी को अगर मैं एक कांस्टेंट मानना हो डिवाइडेड बाय लैम्डा, मतलब यानी कि अगर आपकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो आपका वेवलेंथ कम होगा। तो इसी तरीके से हम जानते हैं कि जो आपकी रेडियो वेव्स होती है उनकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है, इसीलिए हम टेलीकम्युनिकेशन पर्पस में उसका यूज़ करते हैं। तो आप इस तरीके से भी समझ सकते थे। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो करेक्ट ऑर्डर क्या होगा, सबसे पहले आपके पास आएंगे रेडियो वेव्स, इनकी फ्रीक्वेंसी सबसे कम होती है और वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है। फिर आपके पास आएगी माइक्रोवेव्स, देन आपके पास आएगा एक्सरेज एंड फिर आपके पास आएगा गामा रेज। तो अगर हम गामा रेज के बारे में बात करें तो गामा रेज जैसे अगर आपका किसी को, अगर कोई भी इंसान कैंसर से सफ़र कर रहा है या पीड़ित है तो उसको जो थेरेपी यूज़ करते हैं कोबाल्ट सिक्सटी, तो उसमें आपकी गैमा रेज यूज़ करती हैं। जो आपकी कैंसर सेल्स हैं उनको एलिमिनेट करने के लिए हम गामा रेज का यूज़ करते हैं, बिकॉज इसमें पेनिट्रेटिंग पावर सबसे ज़्यादा होती है। एक्सरेज का तो आपको पता ही है, जैसे आपका अगर फ्रैक्चर्स हो जाते हैं या ना जनरली हम जो एक्सरेज करते हैं या जो भी आपके स्ट्रक्चर्स की you know micro structures को या फिर इस तरीके से देखने के लिए हम यूज़ करते हैं, तो वहाँ पर आपका जो है एक्सरेज को हम यूज़ करते हैं।
फिर अगर हम बात करते हैं माइक्रोवेव्स, आप जानते हैं रेडियो वेव्स के बारे में हम बात कर चुके हैं। Arrange the following atmospheric layers in the correct order from the surface of earth. Earth से आपको उनका करेक्ट ऑर्डर बताना है, mesosphere, troposphere, thermosphere and stratosphere. Question बहुत इजी था, तो देखिए अगर हम ट्रोपोस्फियर टू से अगर हम स्टार्ट करते हैं तो आपकी ये दो ऑप्शन जो है वो एलिमिनेट हो जाते हैं, तो मेन जो है आपका ऑप्शन ए एंड सी है। ट्रोपोस्फियर के बाद आएगा स्ट्रेटोस्फियर, यहाँ तक तो दोनों ऑप्शन सही है। फिर मेन जो है वो आपका थ्री एंड वन में है, वन एंड थ्री में है। तो ट्रोपो, ट्रोपोस्फियर होता है, देन आपका स्ट्रेटोस्फियर होता है, देन आपका होता है मीजोस्फियर, मीजो के बाद आता है आपका थर्मोस्फियर। तो ऑप्शन सी आपका जो है करेक्ट ऑर्डर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मुझे। तो यहाँ पर a concave mirror is a diverging mirror, image formed by concave mirror is generally real and inverted, a convex mirror is a converging mirror and image formed by convex mirror is always virtual, erect and diminished. तो अगर हम बात करते हैं कनकेव मिरर की, तो कनकेव जो मिरर है आपका वो होता है आपका कन्वर्जिंग। यहाँ पे लेंस की बात नहीं कर रहे हैं हम, बात कर रहे हैं मिरर की। तो कन्वर्जिंग होता है आपका कनकेव मिरर। तो यहाँ से आपका ऑप्शन ए तो एलिमिनेट हो जाता है। तो यहाँ से अगर हम देखें तो आपके दो ऑप्शन तो एलिमिनेट हो चुके हैं, आंसर होगा आपका सी एंड डी के बीच में। Image formed by a concave mirror is generally real and inverted. ये देखते हैं convex mirror is converging mirror. तो जैसे हमने बात करी कि जो आपका कनकेव मिरर होता है वो आपका कन्वर्जिंग मिरर होता है, कन्वेक्स मिरर आपका जो होता है वो आपका डाइवर्जिंग मिरर होता है। तो यहाँ पर जो है वो आपका थ्री एंड फोर भी गलत होगा। तो यहाँ पर जो हम स्टेटमेंट देखते हैं जो उसका करेक्ट आंसर होगा option C two and four. Image formed by a concave mirror is generally real and inverted. यहाँ पर जनरली क्यों आया कि मैक्सिमम टाइम जो आपकी कनकेव मिरर के द्वारा इमेज फॉर्मेशन होती है वो रियल एंड इन्वर्टेड होती है। Image formed by a convex mirror is always, देखिए यहाँ पर देखिए कितना you know स्पष्ट लिखा है, always virtual, erect and diminished. मतलब यहाँ पर जो है आपकी वो हमेशा ही इमेज जो फॉर्मेशन होगी कन्वेक्स मिरर में वर्चुअल होगी, इरेक्ट होगी, डिमिनिश्ड यानी कि साइज उसका छोटा होगा। अगर हम बात करते हैं कनकेव मिरर की, यहाँ पे लिखा जनरली रियल एंड इन्वर्टेड। एक केस होता है, अगर हम रे डायग्राम देखते हैं, जब आप ऑब्जेक्ट को जो है आप पोल एंड फोकस के बीच में रखते हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो आपकी जो इमेज फॉर्मेशन होती है वो कहाँ पर होती है? बिहाइंड द मिरर होती है in case of concave mirror. और आपके पास इमेज कैसी बनती है? वर्चुअल, इरेक्ट एंड मैग्नीफाइड। तो इसीलिए ही इन्होंने जनरली लिखा है, अदरवाइज ये भी ऑलवेज लिखते हैं। तो ऑप्शन सी जो है आपका वो करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए हमारा जो कनकेव मिरर है वो हम कहाँ यूज़ करते हैं, तो कनकेव मिरर का हम यूज़ करते हैं जैसे आपकी जो व्हीकल की हेडलाइट्स होती हैं, गाड़ियों की भी जो हेडलाइट्स होती हैं, या आपकी जो सर्च लाइट्स होती हैं, या आपकी जो टॉर्चेस वगैरह होती हैं, उसमें हम कनकेव मिरर का यूज़ करते हैं। और जैसे कनकेव मिरर का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये आपको बड़ी इमेज शो करता है। तो इसका जो है हम देख सकते हैं कहाँ पर यूज़ होता है। जैसे आपके शेविंग मिरर होते हैं उसमें आपको अपना जो फेस होता है वो बड़ा दिखाई देता है, तो वहाँ पर भी आपका कनकेव मिरर यूज़ होता है। जैसे आपके डेंटिस्ट होते हैं, आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है जो डेंटिस्ट होते हैं उन्हें हम टेक्निकल लैंग्वेज में क्या कहते हैं या मेडिकल लैंग्वेज में क्या कहते हैं। जैसे आपके डेंटिस्ट होते हैं वो भी आपके कनकेव मिरर का यूज़ करते हैं ताकि उनको एक बड़े you know image formation हो टीथ की। और बाकी जैसे आपकी सोलर फर्नेसेस वगैरह होती है वहाँ पर भी क्योंकि कन्वर्ज करता है, फोकस करता है, तो वहाँ पर जो सोलर फर्नेसेस होती है वहाँ पर भी आप कनकेव मिरर का यूज़ करते हैं। बात करते हैं कन्वेक्स मिरर का। तो कन्वेक्स मिरर क्या होता है? कन्वेक्स मिरर का ये होता है कि जैसे आपके जो रियर व्यू मिरर्स होते हैं, जो आपकी गाड़ियों में साइड मिरर्स होते हैं, वहाँ पर आपका कन्वेक्स मिरर हम यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि देखिए यहाँ पे लिखा गया है convex mirror is always virtual, यानी कि मतलब इरेक्ट एंड डिमिनिश्ड, डिमिनिश्ड यानी कि साइज छोटा होगा, इरेक्ट यानी कि सीधी। अब मान लीजिए अब आपका ये साइड मिरर है, ठीक है, अगर हम यहाँ पर आपका जो है वो कन्वेक्स मिरर यूज़ कर रहे हैं तो एक तो इमेज ऑब्जेक्ट की, जैसे मान लीजिए अगर ये आपका मिरर रहा, ये आपका मिरर है और आपका ऑब्जेक्ट इतना बड़ा है, ये मान लीजिए इतना बड़ा है, तो यहाँ पर इसकी जो इमेज होगी वो छोटी होगी, आपको दिखाई देगी, इरेक्ट होगी यानी कि सीधी होगी, वर्चुअल तो ऑब्वियसली वर्चुअल फॉर्मेशन होगा। तो क्योंकि आपको जो बड़े ऑब्जेक्ट की जो है वो साइज़ है वो छोटी जगह पे दिखाई देता है, इसलिए हम कन्वेक्स मिरर का यूज़ करते हैं। अदरवाइज़ अगर सब इतना बड़ा ऑब्जेक्ट है तो आपको इतना ही बड़ा मिरर यूज़ करना था, जो कि पॉसिबल नहीं होता, इसीलिए हम कन्वेक्स मिरर यूज़ करते हैं। आई होप आपको ये पहले ही पता होगा और आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका वो रादर देन आपकी साइंस की नॉलेज से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपकी कुछ अगर आपकी डे टू डे लाइफ में आप कनेक्ट रहते हैं तो उसके लिए ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी था। तो क्वेश्चन कहा गया कि <coughs> बात करते हैं हम कि एथेनॉल के बारे में आपसे बात की जा रही है कि इसके बारे में आपको करेक्ट ऑप्शंस को चूज करना। It is main constituent of all alcoholic drinks, it is not a good solvent, it is soluble in water in all proportion, it can't be used as an additive in petrol. देखिए अगर मुझे नहीं पता है कि ये अल्कोहलिक ड्रिंक्स में होता है, ऐसे पता है कि एथेनॉल यूज़ होता है, मान लीजिए अगर आ, मुझे नहीं पता, बट मुझे इतना ज़रूर पता है कि ये जो है आपका यूज़ होता है कहाँ पर, ये होता है आपका पेट्रोल में, ठीक है, एज अ एडिटिव, ताकि जो जैसे हम कह रहे हैं कि अब हम पेट्रोल कैसा यूज़ करें जिसमें एथेनॉल की ब्लेंडिंग होगी, क्या होगा उससे इंजन की एफिशिएंसी बढ़ेगी, फ्यूल इकॉनमी जो है और जाएगी, मतलब मतलब ये कह सकते हैं कि हम आपको अब और एफिशिएंसी मिलेगी। तो उसके लिए हम इथेनॉल को एज अ एडिटिव यूज़ करेंगे पेट्रोल में। तो यहाँ पर मुझे अगर मैं ये मानता हूँ it is not a good solvent, अगर मैं इस ऑप्शन के बारे में जाता हूँ, देखिए जब आप पेट्रोल में इथेनॉल इथेनॉल को मिक्स कर रहे हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि उसमें वो अच्छे से घुलता हुआ गुड सॉल्वेंट का, तो अगर हम जनरल सा एक मतलब निकालें तो उसका मतलब ये हुआ कि पेट्रोल में इथेनॉल अच्छे से ब्लेंड करता होगा, अच्छे से मिलता होगा, मिक्स करता होगा। तो ऑप्शन टू तो देखिए आपका यहाँ से गलत हो गया। और जब हम इथेनॉल ब्लेंडिंग की बात कर रहे हैं पेट्रोल में, तो ऐसा तो नहीं हो सकता it can't be use as a additive in petrol. अब ऑप्शन वन एंड थ्री यहाँ से जो है वो राइट आंसर होगा। मुझे ये भी नहीं पता कि मान लीजिए कि अल्कोहलिक ड्रिंक्स में यूज़ होता हो और यहाँ पर it is soluble in water in all proportion, ये तो मुझे नहीं पता था, बट मैंने इन दो ऑप्शंस को एलिमिनेट करके यहाँ से क्वेश्चन बना दिया। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन कर सकते थे। नेक्स्ट है आपका, आपको यहाँ पे मैच करना था ascorbic acid, malic acid, formic acid and tartaric acid. अब आप सभी जानते हैं कि हमारा जो एस्कॉर्बिक एसिड होता है वो विटामिन सी का केमिकल नेम होता है, और आपको पता है एस्कॉर्बिक एसिड यानी कि <coughs> जो विटामिन सी होती है आपकी वो सिट्रस फ्रूट यानी कि खट्टे जो आ, खट्टे जो पदार्थ होते हैं उसमें ये पाई जाती है। तो एस्कॉर्बिक एसिड का जो मिलान होगा आपका ऑल सिट्रस फ्रूट से होगा, यानी कि ए जो है वो ऑप्शन किस में होगा, ए फोर्थ से मैच करेगा। अब बात करते हैं हम malic acid, formic acid and tartaric acid. तो इसका हमें ये देखना होगा कि ये कहाँ से बनता है। तो अगर हम बात करते हैं मैलिक एसिड का, तो मैलिक एसिड जो है आपका वो एप्पल्स एंड पियर्स यानी कि नाशपाती में होता है। और अगर हम बात करते हैं आपकी फॉर्मिक एसिड का, तो फॉर्मिक एसिड जो होता है वो कहाँ पे होता है आपका, जो आंट की वो है स्टिंग होती है, यानी कि जो डंक मारती है। और टार्टरिक एसिड होता है टर्माइट एंड ग्रेप्स में। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा option C, ascorbic acid all citrus fruit, malic acid apples and pears, formic acid ant sting and tartaric acid tamarind and grapes. Next है आपका, अ, यहाँ पर भी आपको मैच ही करना था, hydrophone, megaphone, anemometer and tachometer. <coughs> तो जब हम बात कर रहे हैं हाइड्रोफोन की, हाइड्रो मीन्स वाटर, तो हाइड्रोफोन होगा कुछ आपका an under water device that detects and records ocean sounds from all directions. तो इसका जो है ये हो सकता है। और अगर हम बात करते हैं टेकोमीटर, टेकोमीटर क्या डिवाइस होता है ये तो मुझे पता था, an instrument measuring the rotation speed of shaft और डिस्क, ये होता है। एनीमोमीटर क्या होता है, एनीमोमीटर बहुत बार पूछा जाता है कि an instrument that measures wind speed. And megaphone क्या होगा, mega an instrument that spread sounds of far off places. तो इसका जो हमारा राइट आंसर बनना चाहिए, हाइड्रोफोन जाएगा आपका फोर्थ के लिए और एनीमोमीटर जाएगा आपका सी का वन होना चाहिए, ए का फोर्थ, सी का वन। तो यहाँ पर ऑप्शन एनीमोमीटर, सॉरी सी का जाएगा आपका टू को, तो ए का फोर्थ एंड सी का है आपके पास टू। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए आपका ऑप्शन डी। यहाँ से आपका हाइड्रोफोन हो गया यहाँ पर, and tachometer option A, anemometer option B and megaphone option three. तो ये थे आपके एच एस में जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए थे साइंस से। तो आई होप आपने, अ, देखा होगा कि देखिए कोई भी आप एग्ज़ाम प्रिपेयर करें आपके बेसिक फंडास हमेशा ही क्लियर होने चाहिए और एप्लीकेशन पार्ट ज़रूर पता होना चाहिए जिससे आपको रिमेंबर भी रहता है। बाकी बहुत ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं होती है बिकॉज समटाइम्स सीधा सा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है और आपकी मेहनत जो है वो उतनी सक्सीड नहीं हो पाती है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और, अ, जितना मैं कोशिश कर पाऊँगा नौनी के लिए आपका बेसिक साइंसेस का जो है वो मॉक टेस्ट लेकर आऊँगा। हिंदी इंग्लिश तो आप खुद ही प्रिपेयर कर लेंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a good time, take care.